साथ में एनिमल फैट और फिश ऑयल मिलाने वालों को मृत्यु दंड मिलना चाहिए, ये कहना है कि कैबिनेट मंत्री kailash vijayvargiya का। उन्होंने कहा, सनातन धर्म को चोट पहुंचाने की कोशिश है। मैं कई बार मंदिर गया हूं, वहां का प्रसाद खाया है। ये पता चलने के बाद मैं खाना नहीं खा पाया। जो लोग इस तरह का खिलवाड़ करते हैं उन्हें मृत्यु दंड देना चाहिए।
नहीं, ये तो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। ये सनातन धर्म कर चोट पहुंचाने की कोशिश की, लोगों को हर्ट करने की कोशिश की। जैसे मैं भी कल रात को भोजन नहीं कर पाया, जब मेरे को पता लगा कि इस चर्बी में, इसमें चर्बी था, मैंने कई बार प्रसाद खाया वहाँ का, मैं दर्शन करने भी गया था। अगर इस प्रकार का खिलवाड़ हो तो ऐसे लोगों को तो मृत्युदंड देना चाहिए।
पूर्व मुख्यमंत्री और केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान समेत भाजपा प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा, पूर्व मंत्री भूपेंद्र सिंह के खिलाफ आपराधिक अवमानना से जुड़े मामले में हाईकोर्ट में आज सुनवाई हुई। राज्यसभा सांसद विवेक तन्खा का पक्ष रखने के लिए सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल जबलपुर पहुंचे थे। याचिका के मुताबिक अपने खिलाफ गलत बयानबाजी को लेकर राज्यसभा सांसद विवेक तन्खा ने तत्कालीन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, वीडी शर्मा, भूपेंद्र सिंह को मानहानि का नोटिस भेजा था।
किसी भी पॉलिटिशियन को एक, एक लेसन लेना चाहिए कि कोर्ट के बारे में, कोर्ट कचहरी के बारे में जो प्रोसीडिंग्स हैं उनके बारे में झूठ मत बोलो, खिलवाड़ मत करो, क्योंकि ये सीरियस बिजनेस है, ये देश का बिजनेस है। और जुडिशरी और कोर्ट कचहरी और वकीलों के साथ खिलवाड़ करना की ही आज बहस हुई है।
हम जो वकील लोग हैं, हम कोर्ट में जाके अपना कर्तव्य निभाते हैं, बहस करते हैं, और अगर कोर्ट के बाहर कुछ लांछन आरोप लगे जो उनको मालूम है कि झूठे हैं और प्रोफेशनल की रेपुटेशन पे धब्बा आ जाए, को चोट आ जाए, तो मैं समझता हूं कि समाज के लिए बहुत एक खतरनाक बात है।
इधर शिवपुरी में आस्था का स्थान भैरव बाबा के मंदिर से अज्ञात चोरों ने एक क्विंटल तीस किलो वजन के पीतल के घंटे को चोरी, पीतल के घंटे चोरी कर लिए। जिले के सिरसौद थाना इलाके के कुंवरपुर गांव में मंदिर में सुबह जब पुजारी आरती करने पहुंचा तब इस चोरी का खुलासा हुआ। चोरी होने की शिकायत सिरसौद थाने में दर्ज करवाई गई है। और इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। खबरें जारी रहेंगी।